स्पीशीज होती क्या है और बहुत कंफ्यूजिंग नाम है। Even if you are preparing for any other examination, आप यूपीएससी, स्टेट सर्विसेज, आप एसएससी, बैंकिंग के लिए प्रिपेयर करें जिसमें थोड़ा बहुत भी इन्वायरमेंट आता है या जनरल स्टडीज आती है, ये क्वेश्चन कोर है, ये क्वेश्चंस के ही आसपास पूरा आपका इन्वायरमेंट बिल्ड होता है, right. So I will start with one question. मैं एक आपसे प्रश्न पूछूँगी, मैं आपसे प्रश्न पूछूँगी और आप उसका जवाब दोगे, फिर मैं आपको समझाऊँगी उस स्पीशी के बारे में। So you can understand, you can consider this class to be प्रश्न के थ्रू uh, हम कंटेंट या सब्जेक्ट समझेंगे, ठीक है। That is the best way to study. So the question is right in front of you. एक ही क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, उसी के बेस्ड हम इस पर uh, पूरा इसको डिटेल में एनालिसिस करेंगे। Which among the following given statements about the type of species is correct? आपको बताना है, आपको बताना है कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। सो, आपके पास चार ऑप्शंस दिए हैं, जल्दी से मुझे सही आंसर बताइए। यस, yes, मैं पूछ रही हूं, आपको सामने दिख रहा है, right? The question is right in front of you, quickly give me the right answer. आपको बताना है इसमें चार टाइप की स्पीशीज हैं, flagship, something is related to about edge species, एक अम्ब्रेला स्पीशी के बारे में स्टेटमेंट है, एक इंडिकेटर स्पीशी के बारे में स्टेटमेंट है। चारों को पढ़िए, सही बताना है। थोड़ा सा कठिन क्वेश्चन है तभी इसको लिया गया है, तभी इसको बेसिस पे रख के हम डिस्कशन करेंगे। Correct statement, you have to tell the correct indicator species are the species that have the ability to capture the imagination of the public. अच्छा, species which are present abundantly in ecotone boundary are known as edge species. A flagship species disappearance would start a domino effect. Domino effect समझते हैं आप, जब पानी में ऐसा पत्थर मारते हैं तो आसपास ऐसे रिपल्स होते हैं, तो ये इस प्रकार का डोमिनो इफेक्ट होता है। Umbrella species are very similar to the foundation species, but umbrella species are usually the species that are uh, that need a larger habitat. Yes. Yes ma'am, तुक्का है डी, बहुत बड़ा तुक्का है मैम, एकदम अपने सारे जान पे खेल के हम तुक्का दे रहे हैं। नहीं नहीं, इतना कुछ बड़ा तुक्का नहीं है। ओके, सबने डी बोला, बट कुछ लोग ए और सी भी बोल रहे हैं, तो I will not consider कि सबके सब सेम आंसर दे रहे हैं, ठीक है। It's not I am considering कि आप लोग सब तुक्का मार रहे हो, आप लोग शायद फैलसी फॉलो कर रहे हो, आप लोग फिर सब एक जैसा आंसर दे रहे हो। इसका आंसर ए है। Species which are present abundantly in ecotone boundary. अब देखो इस एक प्रश्न से you can actually learn so many terms related to environment.
सबसे इंपॉर्टेंट इकोटोन क्या होता है, दूसरा एज स्पीशी क्या होता है, ठीक है। इकोटोन पता होना चाहिए, एज पता होना चाहिए, फ्लैगशिप पता होना चाहिए, डोमिनो इफेक्ट क्या होता है, अम्ब्रेला स्पीशी क्या होता है, फाउंडेशन स्पीशी क्या होता है, इंडिकेटर स्पीशी क्या होता है। One question I will tell you around 10 words. The right answer is yes A. So सारे के सारे बेटा सबने गलत आंसर दिया, ठीक है। तसल्ली से तुक्का मार सकते हो, अभी एग्जामिनेशन में पढ़ के जाना, इसलिए हम ये क्वेश्चन लेकर आए हैं। तो देखो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे what exactly is a flagship species. आपने ऐसा कहीं देखा है, आपने सुना होगा, अगर आप फोन खरीदने जा रहे हैं, you are going to buy a phone, you must have heard that this is a flagship phone. ये एक फ्लैगशिप फोन है इस सीरीज का, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल एप्पल का या आपने वन प्लस का फोन खरीदा तो आपने ये टर्म बहुत ज्यादा सुना होगा। सुना है कि नहीं सुना है? बाद में डांस कर लेना जिसका सही है, अभी डांस करने का समय नहीं है, पहले मुझे आंसर दो। Yes, have you heard this या नहीं मैम हम तो नोकिया वो वाला इक्यावन सौ बावन सौ चलाते हैं, कीपैड वाला, है ना, सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग में विश्वास रखते हैं। एग्जैक्टली। सो फ्लैगशिप मतलब होता है समथिंग that is extraordinary, अभी तक ये किया नहीं गया है। वन प्लस ने सिक्सटी लॉन्च किया, ये फ्लैगशिप है। एप्पल ने आईफोन थर्टीन प्रो किया, इसमें कुछ ऐसे फीचर्स थे जो अभी तक लॉन्च नहीं हुए थे, राइट? हाँ जी। सो वैसे ही सिमिलर ग्राउंड्स पे हमारी होती है फ्लैगशिप स्पीशी। ये एक ऐसी स्पीशी होती है जिसको हम एम्बेसडर की तरह ट्रीट करते हैं, एक सिंबल है, एक आइकन है जो इस पूरे हैबिटेट को डिफाइन करेगा। जैसे आईफोन थर्टीन, आईफोन थर्टीन जो है वो आईफोन का एक फ्लैगशिप फोन है मान लीजिए, तो वो डिफाइन कर रहा है ये आईफोन कितनी बढ़िया कमाल की चीज़ है, क्या क्या कर सकता है, सिनेमाटोग्राफी, बढ़िया कैमरा, बढ़िया मूवी इफेक्ट्स, एवरीथिंग, राइट। वैसे ही एक बहुत ही करिज्मेटिक स्पीशी होती है, बढ़िया सी, मतलब जैसे अमिताभ बच्चन जी का करिश्मा है, हम बोल सकते हैं बॉलीवुड के वो फ्लैगशिप एक्टर हैं। I mean you know that that much of a you know charisma and attraction is associated with him. तो वो इतना आइकॉनिक होता है कि उनकी जो अपील होती है जनता में वो बढ़िया होती है। जैसे हम अगर स्पीशीज की बात करें तो पोलार बेयर, टर्टल्स बड़े क्यूट से होते हैं, पोलार बेयर की बात करें हम, राइनोसोर, राइनोसरस की बात करें, right, something that have gained international recognition. और ऐसा नहीं है कि हर देश का एक होगा, आपके देश की फ्लैगशिप स्पीशी कुछ और हो सकती है, जैसे अमिताभ बच्चन जी यहाँ के हैं, बट हो सकता है हॉलीवुड में कोई और फेमस है, right. So that is different for every country. For example मैंने पोलार बेयर की बात करूं, polar bear could be a flagship species. ये इतना अट्रैक्शन है इनका, you know people among the people and among the general community that इनको प्रिजर्व किया जाता है, इनके आसपास ही इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया जाता है, राइट right? हाँ, तो फ्लैगशिप स्पीशीज जो होती हैं They are on the verge of extinction. और ऐसा नहीं है कि ये बहुत ही अबेंडेंट क्वांटिटी में अवेलेबल हैं, आप जहाँ जाओ कि खिड़की खोलोगे तो आपको ऐसे पोलार बेयर घूमते हुए दिखेंगे, नहीं। इसका मतलब है इनको एक्सटिंक्शन बहुत जल्दी इनका हो सकता है, तभी तो ना इनको एम्बेसडर बनाया है कि सबका अटेंशन इस पे जाए, सब इसको कंजर्व करें। For example your Bengal tiger, for example your Asiatic lion. So अगर आप लायन को आपको पता है कि कभी भी ये विलुप्त हो सकते हैं, टाइगर्स विलुप्त हो सकते हैं, पांडा विलुप्त हो सकते हैं, है ना, तो हम उनको फ्लैगशिप स्पीशी बनाते हैं। आ रहा है समझ में? आ रहा है समझ में? Yes, these are very important terms I am telling you. Any examination you give under the sky आपको ये काम आएँगे। तो, यूनिक uh, फीचर होता है, सोसाइटी का अटेंशन ग्रैब करते हैं, अवेयरनेस रेस करने में काम आता है। अब डिफरेंट टाइप की फ्लैगशिप स्पीशी होती हैं, इंटरनेशनल होती है, कल्चरल होती है, इकोलॉजिकल होती है। कल्चरल मतलब हो सकता है कोई एक ट्राइब है, है ना, मान लीजिए, ट्राइब है जैसे बिश्नोई कम्युनिटी, है ना, जिन्होंने सलमान खान का जो केस था जोधपुर में, ब्लैक बक का, तो बिश्नोई कम्युनिटी के लिए, अ, जो ब्लैक बक है वो बहुत ही अजीज है, है ना, अपने बच्चे की तरह पालन पोषण करते हैं, तो उनकी कुछ कल्चरल, कुछ इमोशनल सिग्निफिकेंस है। कुछ इंटरनेशनल हो सकता है जैसे कि giant panda, panda are the cutest animals, right, उनका इतना इंपॉर्टेंस है कि वो इंटरनेशनल लेवल पे फेमस हैं। सो these are, हाँ जी, अब आप याद रखेंगे फ्लैगशिप स्पीशी क्या होती है। तो ये हमारे हैं फ्लैगशिप स्पीशीज, जैसे हमारे फोन होते हैं उनको थोड़ा सा खतरा भी हो सकता है। फिर आता है अम्ब्रेला स्पीशी। अम्ब्रेला बड़ा ही एक कॉमन टर्म है आपके इस पूरे एनवायरनमेंट में, ठीक है। एक अम्ब्रेला एक्ट भी है। What is the umbrella act? It is the EPA, the Environment Protection Act of 1986. एक छतरी नुमा, छतरी नुमा तो है, मतलब हम समझ सकते हैं it is covering a larger area, ऐसा नहीं लगता? एक लार्ज एनिमल और अ लार्ज ऑर्गेनिजम्स जो कि कीस्टोन स्पीशी जैसे ही होते हैं, बट ये इनका नेचर क्या है, इनका नेचर क्या है, ये माइग्रेटरी होते हैं और इनको एक बहुत लार्ज हैबिटेट चाहिए होता है। तो इनके लिए हम एक गाना, अगर मैं एक गाना डेडिकेट करूँ, आप बताओ अम्ब्रेला स्पीशी के लिए अगर आपको एक गाना डेडिकेट करना हो तो आप कौन सा गाना डेडिकेट करेंगे, जल्दी बताइए। बड़े ही चित्रकार टाइप के लोग हो, इतने क्रिएटिव हो, बढ़िया चित्र बना बना के भेज रहे हो, तो अपना क्रिएटिव एक्यूमन को और स्ट्रॉन्ग करो, मुझे आंसर दो। What could be the song that you can dedicate to these species? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, पलायन करते हैं, माइग्रेशन करते हैं। एग्जैक्टली। सो इनके लिए गाना है क्या, बहती हवा सा था वो, मतलब कहीं रुकता नहीं है, ठीक है, और ले जाएँ जहाँ मुझे हवाएँ हवाएँ। So something is like they are not at one place, they want to be migratory, they could be covering a very larger habitat. So अम्ब्रेला स्पीशीज क्या होती हैं? आई एम श्योर आज आपको ऐसा लग रहा होगा कि आप फिफ्थ और सिक्स स्टैंडर्ड का एनवायरनमेंट पढ़े हो, बड़ा क्यूट सा एनवायरनमेंट है ये। एनवायरनमेंट हम एक्सक्लूसिवली क्लासेस में कई बार पढ़ाते हैं, but why not, why not for YouTube. आप लोग को भी तो समझ में आए कि अ-, असल में एनवायरनमेंट और इकोलॉजी है क्या। सो, ये है आपके umbrella, red wolf, giant panda, ठीक है, jaguar, right whale. So they can actually move around the places और ये इधर उधर जा सकते हैं। इनको आप आराम से देख लो। I will, uh, you know go away for a while and then you can actually see it. Yes, yes. So, uh, ये बिल्कुल गाना से, गाने से मुझे लगता है आपको याद आ गया, मुसाफिर हूँ यारो, ओके, हवाएं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सारे कवि की कल्पना हमारे बच्चों में इतनी है कि एक बार पूछेंगे तो you know दस आंसर्स आते हैं। सो अम्ब्रेला स्पीशीज एक्चुअली क्या, ये लार्ज बॉडीड होती है, वाइड रेंज होता है, वर्टिब्रेट्स होते हैं। अम्ब्रेला मतलब करिज्मेटिक तो हैं, अमिताभ बच्चन जी के जॉनर के तो हैं, बट ये इधर उधर होते रहते हैं, जैसे कभी दुबई, कभी कहीं, कभी कहीं। सो उनको भी हमें पॉपुलर है, वो उनका भी ऑडियंस बेस बहुत ज़्यादा है, बट थोड़ा सा अंतर है, थोड़ा सा अंतर है, ये माइग्रेट होते हैं। तो अगर एग्जामिनेशन में पूछेंगे flagship species and what is the major difference between a flagship and an umbrella species, so they are almost same. But the umbrella, because it's a larger ambit, it can actually be, uh, you know, moving around. ये it could, they could be migratory. They can actually be, एक स्पीशी को प्रोटेक्ट करने से अम्ब्रेला में जो बाकी की स्पीशीज आती हैं उनको भी हम प्रोटेक्ट कर सकते हैं। Clear? Clear? Yes. So, uh, flagship और अम्ब्रेला ऑलमोस्ट एक है, बट अम्ब्रेला में एक ये डिफरेंस है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसको हम बोलते हैं इंडिकेटर, ठीक है। सो अगर हम बोलेंगे आपसे इंडिकेटर स्पीशी के लिए कोई गाना डेडिकेट करिए, इंडिकेटर मतलब क्या होता है? इंडिकेशन। जैसे मैम एग्जाम हो रहा है, मैम धक धक हो रहा है, ठीक है, मतलब मैम हार्ट बीट बढ़ रही है, मैम एंजाइटी हो रही है, या तो, या तो क्या सर्दी खांसी ना मलेरिया हुआ, ये गया इसको लवेरिया हुआ। तो ये इंडिकेटर्स है नहीं, गाने बनते हैं कि अच्छा इनको तो कुछ नहीं हो सकता, अब इनको लवेरिया हो गया है। That way indicator species also indicate something. अगर ये प्रेजेंट है या एब्सेंट है, so they will give a lot of information about the environment as such. For example, this question was asked by UGC itself. If I want to see the pollution level, pollution level कितना है, तो पोल्यूशन लेवल के हिसाब से भी स्पीशीज का आना जाना बताएगा पोल्यूशन कितना है, कितना सही, कमाल की बात। अगर आपको दिख रहा है कोई, अ, स्टोन फ्लाई है तो पोल्यूशन कम है।
स्ट्रीम में मतलब नदी में। ड्रैगन फ्लाई है, ठीक है, फ्रेश वाटर श्रिम्प है, मतलब थोड़ा सा ज्यादा पोल्यूशन हो रहा है, ठीक है। हॉग लॉस है, मतलब मीडियम पोल्यूशन है। अगर आपको ट्यूबीफ्लेक्स वॉर्म टाइप का ऐसा दिखेगा, समझ जाना भयंकर खराब पानी है। सो इंडिकेटर है ये, इंडिकेटर जैसे जैसे धक धक होता है तो एग्जाम होता है तो इंडिकेशन है मैम एकदम सेट है हम, बहुत घबराहट हो रही है पढ़ने में, ठीक है। जैसे आ, बिल्कुल लवेरिया ववेरिया हो जाता है तो उसके भी अलग इंडिकेटर्स हैं, वैसे ही we have indicator species for an ecosystem. If the presence of them could be telling something else, the absence of them could also be telling you something important about the environment. The very important indicator species are the lichens. The question was asked in UGC and other examination as well, UPSC में भी पूछा गया था। लाइकन्स है मतलब कितना सल्फर डाइऑक्साइड एयर में है, कितनी कमाल की बात है, मतलब आप ये देखकर ये बता सकते हो, समझ रहे हो, धक धक देखकर आप लेवल ऑफ क्या आ, उनका आ, प्यार बता सकते हो, अरे बाप रे भयंकर प्यार है यहाँ पे, तो भयंकर धक धक हो रही है, दैट्स दैट वे। सो मैं ये उलझुल एग्जाम्पल सिर्फ इसलिए दे रही हूँ so that you can remember these are very closely related terms but very important. So lichens will tell you the amount of sulfur dioxide in the air. Similarly, black spot fungus will tell you lots of sulfur dioxide in the air. Fine. So fungus है रोज पे, तो मतलब सल्फर डाइऑक्साइड बहुत ज्यादा है, ठीक है, ठीक है। कल क्वेश्चन पूछा था जैसे परसों या कल के शिफ्ट में कि what is the Indi keystone species. I will tell you, I will tell you what is the keystone species. Next species होती है एज स्पीशी। एज आपने नेटवर्क भी सुना होगा टेलीफोनी में। एज का फुल फॉर्म है evolutionary distinct and globally endangered. बढ़िया नाम है ना, काम भी बढ़िया है। मतलब दे आर इवोल्यूशनरी डिस्टिंक्ट, काफी अलग प्रकार के होते हैं बट ग्लोबल लेवल पे इंडेंजर्ड होते हैं। फाइन। सो मतलब इसमें कंजर्वेशन करना पड़ता है, इनका स्टेटस जो है बहुत हाई होता है कंजर्वेशन की रैंक पे, और इनमें डिस्टिंक्ट डिस्टिंक्ट होते हैं बाकी के टैक्सोनॉमी में। सो एज मतलब क्या है? एज मतलब इट्स एक्चुअली द बाउंड्री। हमने बाउंड्री से रिलेटेड एक टर्म पढ़ा था। For example there are two ecotones, one is this, I mean two ecosystem, ये इकोसिस्टम है कि ये इकोसिस्टम है, उनके जो बीच का जो कंबाइनिंग एरिया है, ठीक है, ठीक है। इंदु थोड़ा सा आप मन लगा के पढ़ोगे तो आपको समझ में भी आएगा, ठीक है। इट्स नॉट, ये सेशन आपके रंगारंग मनोरंजन के लिए नहीं रखा गया है एक बजे, है ना, ये सेशन इसलिए रखा गया है ताकि आप पढ़ें। And my intention is always to make you learn with fun, ठीक है। सीरियसनेस से बेटर है अच्छे एग्जाम्पल्स देके पढ़ोगे, याद रहेगा। So if this is ecosystem one, this is ecosystem two, ये जो है ये इकोटोन है। सो एज स्पीशीज क्या होती हैं? जो दो इकोसिस्टम के एज पे आती हैं। एज, आपने एज इफेक्ट भी पढ़ा होगा। फॉर एग्जाम्पल ये एक लेक है, ये एक लैंड है, कोस्ट है, दोनों का जो एज होता है, for example we call it as a mangrove, है ना, यहाँ पे मैंग्रोव्स उगते हैं। वी हैव दिस डेल्टा, इसको हम क्या बोलते हैं, ये डेल्टा रीजन है, ये मार्शी है, ये मार्शी है, तो इसको हम इकोटोन बोलते हैं। यहाँ पे जो स्पीशीज होती हैं उनको हम एज इफेक्ट बोलते हैं या एज स्पीशी बोलते हैं। ठीक है, clear? Any doubt? Any doubt what is the edge species और द एज इफेक्ट और इकोटोन ऑल अबाउट? हाँ जी, लास्ट की स्पीशीज है, लास्ट की स्पीशी है जिसका नाम है कीस्टोन। कीस्टोन मतलब एकदम चाबी नुमा स्पीशी है। क्या लगता है आपको? अच्छा मुझे ये बताओ, मुझे आप ये बताओ, if I ask you keystone, जैसे ये क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा था, this question was asked in the examination, keystone, what do you can decipher from this word? It's a, don't you think key is something that is very important? If you don't have key, you can cannot open a lock. और प्रोबेबली अगर की ही नहीं रहेगी, चाबी नहीं है सक्सेस की, तो सक्सेस नहीं आपको आप अनलॉक कर पाओगे। यस <clears throat> हाँ जी, सो सो कीस्टोन स्पीशी एक ऐसी स्पीशी होती है जो बहुत एक यूनिक और क्रूशियल रोल रोल प्ले करती है। अगर वो नहीं रहेगा, the ecosystem would be dramatically different. I mean, इस पे जोर करिए शब्द पे, the entire ecosystem will be dramatically different. For example अगर मैं बोलूं इस पर्टिकुलर, आपने कोई स्कूल या कॉलेज ज्वाइन किया है किसी एक फैकल्टी को देखकर या किसी एक स्ट्रीम को देखकर, पर वो स्ट्रीम ही हटा दी है, अगर वो आपने ब्रांच जो चुनी है वो अचानक से ब्रांच हटा दी है, वो फैकल्टी हटा दी है, तो आपको नहीं लगेगा पूरा इकोसिस्टम में बहुत ड्रामेटिक चेंज आ गया है? Yes, so the disappearance of that particular one species के कारण बाकी के सर्वाइवल पे भी सवाल उठ सकते हैं। ठीक है, मान लीजिए जैसे एक शेर है या शार्क है, एक बहुत बड़ा, जैसे yesterday the question was asked, the answer was lion. ठीक है, अगर ये नहीं है तो ये जिस पे फीड करते हैं उनके पॉपुलेशन में भी अंतर आएगा। तो the species is actually that important. अगर वो स्पीशी नहीं रहेगा तो बाकी के स्पीशीज के अस्तित्व पे भी एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह उठ जाएगा। जैसे कि शार्क है, सी ऑटर है, स्नो हॉर्स है, प्रेरी डॉग है, स्टारफिश है, ग्रे वॉल्व्स है, everything, all these species are considered to be the keystone species. तो ये आप डायग्राम देख रहे हो, this is, I will go away for a while here. Yes yes, so if you can see, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है, ये तो एकदम फरहान ने बढ़िया बात बोली। अगर ये स्पीशी नहीं रहेगा तो आप बोल सकते हो वक्त बदल गए, जज्बात बदल गए, सब बदल गए, अरे ये नहीं है तो अब शायद कुछ और भी नहीं हो पाएगा, है ना। फिर आप नहीं बोल पाओगे एनुनु बर्गर खिलाओ, एनुनु पिज्जे खिलाओ, because this species is very crucial. ये कीस्टोन स्पीशी है शार्क। अगर ये शार्क यहाँ पे एब्सेंट है so the population of these fishes could increase. Shark रहेगी तो वो छोटी-छोटी मछलियों को खाती रहेगी, ये ही नहीं है तो छोटी-छोटी मछलियों को कौन खाएगा, एनुनु बर्गर और पिज्जे कौन खिलाएगा। So that is the main, uh, difference between the keystone species and the other species. इनको हटा दिया पूरा इकोसिस्टम हिल जाएगा। सो, आपको जीवन में भी यही कोशिश करना कि कीस्टोन बनो, जहां जाओ तो ऐसा रहे कि आप ना हो तो मजा ही ना आए, है ना। ओके, सो ओवर फिशिंग होती है शार्क में, आपको पता है the big biggest industries you know of tuna fishing and all. Tuna fishing की इतनी बड़ी इंडस्ट्री है because shark feeds on tuna fish. तो there, there are many documentaries, आप नेटफ्लिक्स में भी देखेंगे तो एक डॉक्यूमेंट्री है सीस्पिरेसी, उसमें बताया है शार्क्स को किल कर दिया जाता है, they are killing the sharks because sharks feed on the tuna fishes. तो ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, उनको टूना फिशेस से मतलब है, शार्क को हटा देंगे टूना फिशेस बच जाएंगी पूरी की पूरी। So that is the importance of keystone species and this question was asked in yesterday's examination. Fine fine, clear है? Any doubt? Any doubt? So quick revision, quick revision फिर से करते हैं। I explain you all the species which I came to explain. Uh, जल्दी से हमने शुरू किया था इस फ्लैगशिप फोन से, ठीक है। फ्लैगशिप क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट, जो आज तक अभी कुछ हुआ नहीं है और एकदम जनता का पसंदीदा, जनता का फेवरेट है ना, करिज्मेटिक पर्सनालिटी, वो फ्लैगशिप होता है। जैसे हमारे पोलार बेयर, ठीक है, इनको एक्सटिंक्शन का भी खतरा है, इसलिए हमने इनको एक ब्रांड एम्बेसडर बना दिया, ठीक है, ब्रांड एम्बेसडर जैसे हमने बच्चन जी को बनाया है। ये है हमारे ब्रांड एम्बेसडर शेर टाइप के, तो मतलब they are so important, we have to conserve them ताकि ये एक्सटिंक्ट ना हो जाए। इंटरनेशनल होते हैं, कल्चरल होते हैं, इकोलॉजिकल होते हैं। अम्ब्रेला इट्स लाइक बिग छतरी नुमा स्पीशी, ये भी इंपॉर्टेंट है, बट ये क्या है, बहती हवा सा हूं मैं, ठीक है। So it's like they are here some sometime they are there, sometime migrate होते हैं, and because they are migratory इनके कारण other species are also affected, ठीक है। So butterfly, jaguar, giant panda, spotted owl, coho salmon, all these things. Fine, yes, traditional umbrella species को भी कंजर्व करना बहुत जरूरी होता है। Then we have indicator species, कि इंडिकेटर अगर आपको चाहिए कि इनको क्या हुआ है, है ना, अगर इन आपका धक धक हो, हो रहा है तो मतलब आपको एग्जाम है, या आपने उस व्यक्ति को देख लिया है जिसको देख के धक धक होता है, तो धक धक is indicator of what, your anxiety, your nervousness. Same indicator species are same if, uh, the presence or the absence of them could tell a lot about the environment. For example, pollution in water. These species will tell कि कितना pollution है water में, indicative level. Also the pollution in air. अगर sulfur dioxide is more, you will see more of lichens and also the black spotted fungus on the rose. ठीक है, clear है? Yes. <clears throat> Then you have edge species, evolutionary distinct and globally endangered species. They are a special feature of the ecotones. Ecotones are the areas where two ecosystems combine and इसको हम बोलते हैं एज इफेक्ट भी। ये हमने पढ़ा है, जैसे कि आपका मार्शी लैंड, जैसे कि आपका सुंदरबन डेल्टा। ठीक है, ठीक है, ये आपकी फिर होता है फाइनली हमारी चाबी नुमा स्पीशी, मतलब जैसे आपको चाबी की ज़रूरत होती है सब चीज़ों को एक्सप्लोर करने के लिए, keystone species that that plays a very unique and crucial role in the ecosystem function. The disappearance, अगर ये गए तो सब गए, है ना, मतलब अगर इनको हटा दिया तो सब कुछ हिल जाएगा। Like a shark, shark are predators, और ई जो कीस्टोन स्पीशीज होती है they are generally the predators, जो प्रिडेटरी होते हैं, जो किसी और पे क्या करते हैं, प्रिडेट करते हैं। ठीक है, fine fine. So thank you so much guys. एक बार जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताना या आपको छोटी।